I want to go across now to one of the most important BJP leaders, a man who was sent into a very tough state of Chhattisgarh. Om Ji Mathur now joins us. Om Mathur साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे मालूम है कि आप बहुत कम लाइव कहीं पर भी बैठते हैं, तो बड़ी मुश्किल से आपको हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया क्योंकि इतनी बड़ी जीत हुई। मैं अपने दर्शकों को यह भी बताना चाहता हूं कि
आप भी तो आप भी तो जिद आप आप भी तो जिद कर देते हो।
नहीं नहीं जिद कहाँ सर, ये तो हम शुक्रगुजार हैं कि आप आए। मैं दर्शकों को बताऊं कि ओम जी माथुर राजस्थान से आते हैं, उनको भेजा गया छत्तीसगढ़ ऐसे टाइम पर जब BJP के खुद के इंटरनल सर्वे ये कह रहे थे कि BJP हार रही है। वहां से BJP किस तरीके से आपने वापसी की, कैसे आपने चुनाव को गढ़ा, उसके बारे में ओम जी माथुर हमारे दर्शकों को बताएं। स्वागत और मुबारकबाद आपका।
धन्यवाद राहुल। मैं आते ही यहाँ के पार्टी के संगठन और आदरणीय मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाओं को लेकर के पार्टी को सक्रिय किया और मैं धन्यवाद दूंगा यहाँ राज्य छत्तीसगढ़ की यूनिट को कि जो भी काम उनको दिया, बूथ से लगाकर प्रदेश स्तर तक के कार्यकर्ता ने वो काम किया, चाहे वो मोर आवास वाला विषय हो, ऐतिहासिक रैली मोर आवास की की और इसको एक्सपोज किया कि केंद्र की तीन किस्तें आने के बाद भी स्टेट सरकार ने अपना हिस्सा नहीं देने से आठ लाख परिवार ऐसे रहे जो मकान से वंचित रहे। इसी तरह आपने शराब का घोटाला हमने उजागर किया, इसी तरह हमने गोधन में जो इन्होंने भ्रष्टाचार किया वो उजागर किया और इसके साथ साथ बूथ स्तर तक हमने मजबूत की पार्टी को और टोटल नए चेहरे ढूंढ करके क्षेत्र वाइज भौगोलिक और सोशल इक्वेशन दोनों को ध्यान में रख करके और उसी का परिणाम है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी की गरीब कल्याण योजनाएं नीचे तक हमने जिस प्रकार से पहुंचाई है, उसी परिणाम से आज ये ऐतिहासिक निर्णय हमारे पक्ष में आया है।
एक चीज सच सच बताइएगा ओम जी, क्योंकि आज सुबह BJP के कुछ बहुत वरिष्ठ नेताओं से बातचीत हो रही थी मेरी, काउंटिंग शुरू होने के एक डेढ़ घंटे बाद भी वो कह रहे थे कि हो सकता है छत्तीसगढ़ निकाल लेंगे एंड में, लेकिन थोड़ा टाइट होगा, लेकिन चिंता न करो एंड में हम ही जीतेंगे। लेकिन छप्पन चौंतीस इतनी बड़ी जीत की उम्मीद तो BJP को क्या अंदर वाकई में थी? अब तो आप कहेंगे थी, लेकिन सुबह तो आपको टेंशन होगी कि इतनी बड़ी शायद जीत ना हो हमारी।
मुझे, मुझे राहुल कोई टेंशन नहीं थी। मैं साल भर पहले आया जब कहा था आपके ही इन पत्रकार से कि मैं ऐतिहासिक बहुमत से BJP की सरकार यहाँ बनेगी, आप विश्वास करिए। कोई विश्वास नहीं कर रहा था और आपने जैसे कहा हमारे लोग भी टेंशन में थे, लेकिन मैं कतई टेंशन में नहीं था। मैं जाते समय भी पोलिंग के बाद भी मैंने ये कह के गया हूँ, आप इंतजार करिए, मैं दोबारा रिजल्ट के दिन आपके बीच में आऊंगा और ऐतिहासिक विजय के साथ हम यहाँ सरकार बनाने जा रहे हैं और आप अचंभा करोगे इतनी सीटें हम लाने वाले हैं। और आज आपको पता होगा लगभग लगभग एक दो को छोड़ दूं तो सारे इनके बड़े हाथी मंत्री हारे हमारे साधारण कार्यकर्ताओं से, और नब्बे में पचपन मैंने नए प्रयोग किए, पचपन नए मैंने उम्मीदवार दिए, उसका परिणाम और मोदी जी का जो विश्वास नीचे तक उतरा है, वो गरीब कल्याण योजना जो नीचे तक हमने हमने लाभार्थियों के सम्मेलन किए, हमने नीचे तक जो गड़बड़ हुई उसको उजागर किया, यहाँ के लोकल विधायकों का भ्रष्टाचार उजागर किया, समाज जीवन का कोई वर्ग ऐसा नहीं था जो भूपेश सरकार से प्रसन्न हो, वो हम धरती पर हमने उबार कर लाए, उसी का परिणाम है। और इसलिए मैं तो पहले दिन से कॉन्फिडेंस था, और जब मैंने पहले दिन यहाँ लैंड किया तब कहा था कि मैं चुनाव को पूरा एग्रेसिव चुनाव लड़ूंगा, मैं डिफेंस में चुनाव नहीं लड़ूंगा। और राहुल, आप तो जानते हो मैं लगभग छह सात प्रांतों में आपने बराबर मेरे से मिलते रहे हो, इसी तरह का चुनाव लड़ने का परिणाम आज यहाँ हुआ है।
के लिए बड़ी जीत है, क्योंकि राजस्थान में तो आपके राज्य में रोटी पलटने का रिवाज रहा है। छत्तीसगढ़ में मैं आपको दर्शकों को एक बार वोट शेयर दिखाना चाहता हूं। छत्तीसगढ़ में भाजपा का जो वोट शेयर आया है, आप ये ख्याल में रखिए कितना वोट शेयर पिछली दफा गिर गया था, वहां से इस तरह की वोट शेयर में वापसी, ये वाकई में एक बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि पिछली बार 10 परसेंट का गैप था, BJP 33 पे थी, इस दफा BJP 46 पे है। 13 परसेंट का इंक्रीज, एक लार्जली बाइपोलर कॉन्टेस्ट में 13 परसेंट का इतिहास इंक्रीज, ये तो एक तरीके से चुनावी जादू है।
जी जी, धन्यवाद आपका, धन्यवाद बहुत। और कार्यकर्ताओं की मेहनत नीचे तक।
चीज और बताइए ओम जी, आपने इस चुनाव में डॉक्टर raman singh को प्रोजेक्ट नहीं किया, आपके ओपी चौधरी हो, अरुण साहू हो, इस तरह के नए चेहरे थे, मुख्यमंत्री आप किसको बनाने वाले हैं?
ये आप तो जानते हो ये काम मेरा नहीं है, सेंट्रल पार्लियामेंट बोर्ड का काम है। अभी तो विधायक दल की मीटिंग होगी, सेंट्रल ऑब्जर्वर आएंगे, वो निर्णय करेंगे, फिर दिल्ली निर्णय करेंगे। ये तय है कि हमने ऐतिहासिक विजय प्राप्त की है। मैं आपके चैनल के माध्यम से छत्तीसगढ़ की पूरी जनता को बहुत शुभकामनाएं, उनका आशीर्वाद हमें मिला, इसलिए धन्यवाद देता हूं। और मेरे कार्यकर्ताओं को भी सबको धन्यवाद देता हूं जिन्होंने पूरे साल भर अथक मेहनत से, यानी आप कल्पना करोगे कि सवेरे नौ बजे यहाँ बैठिंग मीटिंग शुरू करे थे, रात को बारह एक बजे तक लगातार मीटिंगें करके हर बूथ तक कैसे सक्रियता हो वो इन सब कार्यकर्ताओं ने किया। उनको आपके चैनल के माध्यम से सबको धन्यवाद। और जनता का आशीर्वाद हमें मिला, आदरणीय मोदी जी का आशीर्वाद मिला, ये हमारे लिए बहुत बहुत कल्याणकारी रहा।
ओम जी माथुर, आप जुड़े हमारे साथ, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much for joining us. A very rare live public appearance of the Sangathan Mantri. And remember, Shiv, uh, JP Nadda took charge of Rajasthan. Uh, Amit Shah took personal charge of Madhya Pradesh, and it was Om Mathur in Chhattisgarh. They really put their big guns out, not holding back, giving it their all, staking their equity. That's uh, JP Nadda, who had his birthday just yesterday. He had a birthday, and what a way to celebrate. He's got all the BJP party workers uh, wishing him happy birthday and congratulating him on this big victory, Shiv.
The BJP can never be faulted, uh, you know, for not uh, doing enough in every election. Every election looks like, uh, you know, something where the big guns need to be deployed, and they really did that. Here's, uh, uh, you know, uh, the, the man whose birthday it was just a couple of days ago. Let's listen into what's happening at the BJP office right ahead of the Prime Minister's arrival.
Bharat माता की,
Arriving there at the BJP office. The Prime Minister will be arriving just minutes from now. India Today's Polomi Saha is on the ground. We'll be going across live to her in just a moment. The Prime Minister will also be addressing, making a customary uh, speech to the Karyakartas in just a short while from now. We've spoken to all of the big faces in the three big states where the BJP has won decisively. Remember, decisions on who will be the chief minister are yet to be taken. Those will happen over the next few hours and days. But right now, all eyes on the BJP headquarters.